उसका तुमसे बात करने का मन करता है या फिर उसका तुमसे बात करने की इच्छा है?
He feels like talking to you.
Very good. आप बताना, मेरा इस कंपनी को छोड़ने का मन नहीं है या फिर मेरा इस कंपनी को छोड़ने का मन नहीं करता है?
I don't feel like leaving this company.
Very good. आप बताना, क्या तुम्हारा उसके फेस पर थप्पड़ मारने का मन करता है?
Do you feel like slapping his face?
ठीक है, वेरी गुड। आप बताओगे, क्या तुम्हारा पानी पीने का मन नहीं करता है?
Don't you feel like drinking water?
Very good, very good, बहुत अच्छे। Hello friends, my name is Jordan and I am an English trainer. So आज मैं आपको फील लाइक प्लस वर्ब के फोर्थ फॉर्म का यूज पढ़ाने आया हूँ। ध्यान से सुनना, मैं कुछ सेंटेंसेस बता देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कि किस तरीके से फील लाइक का यूज किया जाता है। जैसे कि उसका यहाँ आने का मन कर रहा है, या फिर उसका यहाँ आने का मन करता है, या फिर उसकी यहाँ आने की इच्छा है। क्लियर है? जैसे कि मेरा पढ़ने का मन कर रहा है, या फिर मेरी पढ़ने की इच्छा है, या फिर मेरा पढ़ने का मन करता है। तो इस तरीके के सेंटेंसेस को बनाने के लिए फील लाइक का यूज किया जाता है। आइए इसको अच्छे से समझते हैं। ये देखो लिखा भी हुआ है, फील लाइक प्लस वर्ब के फोर्थ फॉर्म का यूज करना है। वर्ब का फोर्थ फॉर्म है क्या? वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ आपको आईएनजी ऐड करना है, उसे हम वर्ब का फोर्थ फॉर्म कहते हैं। ठीक है, सो आ जाइए, देखो कुछ सेंटेंसेस होंगे, उसके अंत में किस तरीके का साउंड आएगा या फिर सेंस आएगा वो यहाँ पर लिखा हुआ है। ये देखो, ने का मन है, ने का मन कर रहा है, या फिर ने की इच्छा है, या फिर ने की इच्छा होती है, या फिर ने की इच्छा हो रही है, या फिर ने का मन करता है। तो इस तरीके का कुछ साउंड आएगा या फिर सेंस आएगा वाक्य के अंत में। तो आपको क्या यूज करना है? फील लाइक प्लस वर्ब में आईएनजी लगाना है। ठीक है, तो यानी कि वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाना है। अब आप पूछोगे ये ने क्या है, वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको इस ने को वर्ब के अंत में जोड़ना है, यानी कि वर्ब में जोड़ना है और सेंटेंसेस बनाते रहना है। जैसे कि उसका क्रिकेट खेलने का मन कर रहा है, या फिर क्रिकेट खेलने का मन है, या फिर क्रिकेट खेलने की इच्छा है। लास्ट में आ रहा है ना, यानी कि वर्ब में हमने क्या लगाया, ने, तो खेलने। उसका वहां जाने का मन कर रहा है, तो जाने, ने नहीं आ रहा लास्ट में, जाने में। सो, जैसे कि खाना, खाना क्या वर्ब है, तो उसमें ने जोड़ देंगे तो खाने हो जाएगा, तो उसका खाना खाने का मन कर रहा है। ठीक है, सो उसका मुझसे मिलने का मन कर रहा है, मिलना क्या है, वर्ब है, उसमें ने जोड़ देंगे तो मिलने हो जाएगा, है ना, तो मिलने का मन कर रहा है। क्लियर हो गया? चलिए कुछ सेंटेंसेस पढ़ लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ठीक है, ये देखो, पॉजिटिव सेंटेंसेस बनाने के लिए निम्न स्ट्रक्चर का प्रयोग किया जाता है। तो देखो स्ट्रक्चर भी लिखा हुआ है, सब्जेक्ट प्लस फील या फिर फील्स, फिर प्लस लाइक, फिर प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का यूज करना है, उसमें आपको आईएनजी ऐड करना है, जिसे हम बोलते हैं वर्ब का फोर्थ फॉर्म। ठीक है ना, उसके बाद आपको ऑब्जेक्ट लगाना है, फिर उसके बाद फुल स्टॉप। ठीक है, सो यानी कि आपको या तो फील यूज करना है सब्जेक्ट के बाद, या फिर फील्स। फील्स सिंगुलर सब्जेक्ट्स के साथ यूज होगा और फील किसके साथ यूज होगा, प्लूरल सब्जेक्ट्स के साथ। आज ये सिंगुलर सब्जेक्ट क्या होते हैं और प्लूरल सब्जेक्ट क्या होते हैं वो पढ़ लेते हैं। ये देखो सिंगुलर सब्जेक्ट्स लिखा हुआ है, he, she, it, name, mother, father, brother, boy, girl, friend, everyone, everybody, somebody, someone, Nobody, no one, parent, person, water, oil, government, group, class, family, army, child. ठीक है, सो जो भी सब्जेक्ट्स ग्रुप को दिखाते हैं उन सारे सब्जेक्ट्स को आपको सिंगुलर सब्जेक्ट्स में कंसीडर करना है। तो ये सारे सिंगुलर सब्जेक्ट्स हैं। इन सब्जेक्ट्स को यूज करके जब भी आप पॉजिटिव सेंटेंस बनाओगे तो आपको फील में एस लगाना है। तो क्या हो जाएगा, फील्स, फिर प्लस लाइक लगाना है, फिर प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी ऐड करना है, जिसे हम वर्ब का फोर्थ फॉर्म भी कहते हैं, ये याद रखना। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, फील्स लाइक वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। और जब भी इन सब्जेक्ट्स को यूज करके आप नेगेटिव सेंटेंस बनाओगे तो आपको डज नॉट लगाना है। क्या लगाना है, पहले डज नॉट सब्जेक्ट के बाद, फिर प्लस फील लगाना है, फिर प्लस लाइक, फिर प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी ऐड करना है। क्लियर है, यानी कि जिसे हम क्या बोलते हैं, वर्ब का फोर्थ फॉर्म। ये याद रखना, जैसे ही आप डज लगाओगे उसके बाद आपको फील में एस ऐड नहीं करना है। कुछ एग्जाम्पल बता देता हूँ, जैसे कि उसका मुझसे बात करने का मन करता है या फिर उसकी मुझसे बात करने की इच्छा है, तो उस, उसके लिए क्या आएगा, ही। तो ही से जब आप पॉजिटिव सेंटेंस बनाओगे तो क्या हो जाएगा, he feels like talking to me. Clear है, जब आप ही को यूज करके नेगेटिव सेंटेंस बनाओगे तब क्या होगा, he does not feel like talking to me. Clear हो गया। जैसे कि रोहन का खे-, क्रिकेट खेलने का मन करता है या फिर मन कर रहा है या फिर रोहन का क्रिकेट खेलने की इच्छा है, तो इस रोहन को यूज करके जब आप पॉजिटिव सेंटेंस बनाओगे तो क्या हो जाएगा, Rohan feels like playing cricket. और जब आप रोहन को यूज करके नेगेटिव सेंटेंस बनाओगे तो सेंटेंस क्या हो जाएगा, रोहन का क्रिकेट खेलने का मन नहीं करता है, तो क्या हो जाएगा, Rohan does not feel like playing cricket. Rohan does not feel like playing cricket. Clear हो गया। आज ही आप प्लूरल सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं। ये देखो प्लूरल सब्जेक्ट्स, तो क्या क्या है plural subjects, you, we, they, friends, boys, girls, these students, those children, people, parents. ठीक है, तो ये सारे सब्जेक्ट्स क्या है, प्लूरल सब्जेक्ट्स। यू क्या है, सिंगुलर भी है प्लूरल भी है, पर इसे प्लूरल सब्जेक्ट्स में ही कंसीडर करना है क्योंकि इसके साथ प्लूरल हेल्पिंग वर्ब यूज होता है। ठीक है, सो जब ये सारे सब्जेक्ट्स क्या है, प्लूरल सब्जेक्ट्स हैं। इन सब्जेक्ट्स को यूज करके जब आप पॉजिटिव सेंटेंस बनाओगे तो आपको क्या लगाना है, पहले फील, यानी कि फील में एस नहीं ऐड करना है। क्लियर हो गया। जब भी आप सेंटेंसेस प्लूरल सब्जेक्ट्स को यूज करके बनाओगे तो सिर्फ फील लिखना है, फील में एस नहीं लगाना है। उसके बाद आपको लाइक लिखना है, फिर प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाना है, जिसे हम क्या बोलते हैं, वर्ब का फोर्थ फॉर्म। ठीक है, और जब आप इन्हीं सब्जेक्ट्स को यूज करके नेगेटिव सेंटेंस बनाओगे तो आपको हेल्पिंग वर्ब क्या लगाना है, डू, यानी कि डू नॉट, फिर प्लस फील, फिर प्लस लाइक, फिर प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाना है। ठीक है, समझ में आ गया। तो मैं एक एग्जाम्पल बता देता हूं, जैसे कि तुम्हारा यहाँ आने का मन करता है या फिर तुम्हारा यहाँ आने का मन कर रहा है, तो you feel like coming here. ठीक है, उनका हमारी मदद करने का मन कर रहा है तो क्या हो जाएगा, दे, दे से जब आप पॉजिटिव सेंटेंस बनाओगे तो क्या हो जाएगा, they feel like helping us. जब दे को यूज करके नेगेटिव सेंटेंस बनाओगे तो क्या हो जाएगा, उनका हमारी मदद करने का मन नहीं कर रहा है, तो they Do not feel like helping us. Clear हो गया? या फिर तुम्हारा यहाँ आने का मन नहीं कर रहा है, तो यू को यूज करके जब आप नेगेटिव सेंटेंस बनाओगे तो क्या हो जाएगा? You don't feel like coming here. Clear है? आ जाइए अब हम आई को पढ़ लेते हैं। देखो आई क्या है, सिंगुलर सब्जेक्ट है। क्लियर है? आई को यूज करके जब आप पॉजिटिव सेंटेंस बनाओगे तो आपको क्या यूज करना है, फील, यानी कि फील के साथ आपको एस ऐड नहीं करना है। फील लाइक प्लस वर्ब में आईएनजी लगाना है, ठीक है। और जब आई को यूज करके आप नेगेटिव सेंटेंस बनाओगे तो हेल्पिंग वर्ब क्या यूज करना है आपको, डू, तो यानी कि डू नॉट फिर प्लस फील फिर प्लस लाइक फिर प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी ऐड करना है। क्लियर हो गया? तो यानी कि मेरा पढ़ने का मन करता है तो आई फील लाइक स्टडिंग, यानी कि आई को यूज करके जब आप पॉजिटिव सेंटेंस बनाओगे तो क्या हो जाएगा, आई फील लाइक स्टडिंग। और जब आई को यूज करके आप नेगेटिव सेंटेंस बनाओगे तो क्या हो जाएगा, मेरा पढ़ने का मन नहीं करता है तो I do not feel like studying. Clear हो गया? So I don't feel like studying. आज ये सेंटेंसेस की प्रैक्टिस कर लेते हैं। देखो पहला सेंटेंस क्या है हमारा, उसे आपसे बात करने का मन करता है या फिर उसका आपसे बात करने का मन कर रहा है। तो लास्ट में साउंड क्या आ रहा है या फिर सेंस क्या आ रहा है, ने का मन करता है, या फिर आप बोल सकते हो ने का मन कर रहा है। तो इसकी वजह से क्या आएगा दोस्तों, फील लाइक प्लस वर्ब में आईएनजी लगाना है आपको, ठीक है। सो आज इसका ट्रांसलेशन कर लेते हैं। He feels like talking to you, क्योंकि ये सिंगुलर सब्जेक्ट है इसकी वजह से फील में एस जुड़ गया, ये याद रखना। He feels like talking to you. Clear हो गया? आज ये नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। मुझे नृत्य करने की इच्छा हो रही है, तो इसका ट्रांसलेशन क्या हो जाएगा, आई फील लाइक डांसिंग। आज ये नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। उन्हें क्रिकेट खेलने का मन करता है या फिर उन्हें क्रिकेट खेलने का मन कर रहा है, तो इसका ट्रांसलेशन क्या हो जाएगा, they feel like playing cricket. आज ये नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। उसका सोने का मन कर रहा है, तो इसका ट्रांसलेशन क्या हो जाएगा, ही फील्स लाइक स्लीपिंग। आज ये नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। रोहन का पढ़ने का मन कर रहा है, तो इसका ट्रांसलेशन क्या हो जाएगा, Rohan feels like studying. Clear हो गया? आज ये नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। उसे चाय लेने का मन करता है या फिर आप बोल सकते हो उसका चाय लेने का मन कर रहा है, तो इसका ट्रांसलेशन क्या हो जाएगा, she feels like taking tea. Clear हो गया? आई गेस आपको समझ में आ चुका होगा कि किस तरीके से फील लाइक प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी का यूज करना है, ठीक है। आज ये अब हम नेगेटिव सेंटेंसेस पढ़ लेते हैं। नेगेटिव सेंटेंसेस बनाने के लिए निम्न स्ट्रक्चर का प्रयोग किया जाता है। तो देखो स्ट्रक्चर भी लिखा हुआ है, सब्जेक्ट प्लस डू या फिर डज लगाना है, फिर प्लस नॉट, फिर प्लस फील, फिर प्लस लाइक, फिर प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आपको आईएनजी ऐड करना है, फिर प्लस ऑब्जेक्ट, उसके बाद आपको फुल स्टॉप लगाना है। क्लियर हो गया? यानी कि सब्जेक्ट के बाद आपको हेल्पिंग वर्ब लगाना है, या तो डू या फिर डज। क्लियर है? डज सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ लगता है और डू प्लूरल सब्जेक्ट के साथ लगता है, ठीक है। उसके बाद आपको नॉट लिखना है, फिर आपको फील लिखना है, यानी कि जैसे ही डू या डज लगाओगे उसके बाद आपको फील में एस ऐड नहीं करना है। क्लियर हो गया? फिर आपको लाइक लगाना है, उसके बाद आपको वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाना है। आज ही कुछ सेंटेंसेस की प्रैक्टिस कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ये देखो पहला सेंटेंस क्या है हमारा, मुझे सोने का मन नहीं कर रहा है, तो इसका ट्रांसलेशन क्या हो जाएगा, I don't feel like sleeping. So I क्या है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, पर इसके साथ प्लूरल हेल्पिंग वर्ब यूज होगा, डू, ये याद रखना, ठीक है। So I don't feel like sleeping. Clear है? आज ये नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। उसे खाने का मन नहीं कर रहा है, तो लास्ट में साउंड क्या आ रहा है, फिर सेंस क्या आ रहा है, नहीं का मन कर रहा है, तो इसकी वजह से क्या आएगा दोस्तों, फील लाइक प्लस वर्ब में आईएनजी। क्लियर है? क्योंकि ये नेगेटिव सेंटेंस है इसलिए डोंट या फिर डजंट सब्जेक्ट के बाद आएगा, और वो डिपेंड किस पे करता है, सब्जेक्ट के ऊपर। सब्जेक्ट अगर सिंगुलर है तो डजंट, अगर प्लूरल है तो डोंट। क्लियर है? आज ये इसका ट्रांसलेशन करते हैं। She doesn't feel like eating. She क्या है, सिंगुलर सब्जेक्ट है इसलिए डज आ रहा है, ये याद रखना। ठीक है, आज ये नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। मेरे दोस्त का स्कूल जाने का मन नहीं करता है, या फिर आप बोल सकते हो मेरे दोस्त का स्कूल जाने का मन नहीं कर रहा है, तो इसका ट्रांसलेशन क्या हो जाएगा, my friend doesn't feel like going to school. Clear है? आज ये नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। मेरा पढ़ने का मन नहीं कर रहा है, तो इसका ट्रांसलेशन क्या हो जाएगा, I don't feel like studying. आज ये नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। उसका english बोलने का मन नहीं कर रहा है, तो इसका ट्रांसलेशन क्या हो जाएगा, he doesn't feel like speaking English. आज ये अब हम इंटरोगेटिव सेंटेंसेस पढ़ लेते हैं। ये देखो, इंटरोगेटिव सेंटेंसेस बनाने के लिए निम्न स्ट्रक्चर का प्रयोग किया जाता है। तो देखो स्ट्रक्चर भी लिखा हुआ है, डू या फिर डज सब्जेक्ट से पहले लिखना है आपको, फिर प्लस सब्जेक्ट, फिर प्लस फील, फिर प्लस लाइक, फिर प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आपको आईएनजी लगाना है, फिर प्लस ऑब्जेक्ट लिखना है, फिर उसके बाद आपको क्वेश्चन मार्क लगाना है। क्लियर है? ये याद रखना, क्वेश्चन मार्क लगाना है। ये याद रखना, सब्जेक्ट से पहले आपको हेल्पिंग वर्ब लगाना है, या तो डू या फिर डज। ये किस पर डिपेंड करता है, सब्जेक्ट के ऊपर। सब्जेक्ट अगर सिंगुलर है तो डज लगाना है, और अगर प्लूरल है तो डू लगाना है। उसके बाद आपको फील लिखना है, फिर लाइक, फिर प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाना है। क्लियर हो गया? आ जाइए अब हमको सेंटेंसेस की प्रैक्टिस कर लेते हैं। देखो पहला सेंटेंस क्या है हमारा, क्या आपका यहाँ आने का मन कर रहा है, तो लास्ट में साउंड क्या आ रहा है, फिर सेंस क्या आ रहा है, ने का मन कर रहा है, तो इसकी वजह से क्या आएगा दोस्तों, फील लाइक प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। क्योंकि ये इंटरोगेटिव सेंटेंस है इसलिए डू या फिर डज सब्जेक्ट से पहले आएगा। ठीक है, अब देखो यहाँ पर इसका ट्रांसलेशन क्या हो जाएगा, do you feel like coming here. यहाँ पर देखो डू आ रहा है, ये किसकी वजह से आ रहा है, यू की वजह से। यू क्या है, प्लूरल सब्जेक्ट। ये सिंगुलर भी है पर इसके साथ हमेशा प्लूरल हेल्पिंग वर्ब यूज होता है, डू यूज होता है, ये याद रखना। ठीक है, so do you feel like coming here. आज ये नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। क्या उसका मुझसे बात करने का मन कर रहा है, तो इसका ट्रांसलेशन क्या हो जाएगा, does she feel like talking to me, यानी कि शी क्या है, सिंगुलर सब्जेक्ट है इसलिए डज आ रहा है। ठीक है, आज ये नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। क्या तुम्हारा सच बोलने का मन कर रहा है, क्या तुम्हारा सच बोलने का मन कर रहा है, तो इसका ट्रांसलेशन क्या हो जाएगा, do you feel like speaking the truth. आज ये नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। क्या तुम्हारा गाना गाने का मन कर रहा है, तो इसका ट्रांसलेशन क्या हो जाएगा, do you feel like singing. आज ये नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। क्या उसका मुझसे मिलने का मन कर रहा है, तो इसका ट्रांसलेशन क्या हो जाएगा, does he feel like meeting me, does he feel like meeting me. आ जाइए अब हम नेगेटिव इंटरोगेटिव सेंटेंसेस पढ़ लेते हैं। ये देखो, नेगेटिव इंटरोगेटिव सेंटेंसेस बनाने के लिए निम्न स्ट्रक्चर का प्रयोग किया जाता है। तो देखो स्ट्रक्चर भी लिखा हुआ है, डू या फिर डज सब्जेक्ट से पहले लिखना है, उसके बाद आपको सब्जेक्ट लिखना है, फिर प्लस नॉट, फिर प्लस फील, फिर प्लस लाइक, फिर प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आपको आईएनजी लगाना है, फिर प्लस ऑब्जेक्ट, उसके बाद आपको क्वेश्चन मार्क लगाना है। ठीक है, इसी सेम स्ट्रक्चर को आप दूसरे तरीके से भी लिख सकते हो। ये देखो लिखा भी हुआ है, डोंट जो कि डू नॉट का कॉन्ट्रैक्शन है, या फिर डजंट जो कि डज नॉट का कॉन्ट्रैक्शन है। उसके बाद आपको सब्जेक्ट लिखना है, फिर प्लस फील, फिर प्लस लाइक, फिर प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाना है, फिर प्लस ऑब्जेक्ट, उसके बाद आपको क्वेश्चन मार्क लगाना है। क्लियर हो गया दोस्तों? ठीक है, ये याद रखना, सब्जेक्ट से पहले आपको डू या फिर डज हेल्पिंग वर्ब लगाना है। ये किस पर डिपेंड करता है? सब्जेक्ट के ऊपर। सब्जेक्ट अगर सिंगुलर है तो डज, अगर प्लूरल है तो डू लगाना है। क्लियर है? आज ये कुछ सेंटेंसेस के प्रैक्टिस कर लेते हैं ताकि आपको और अच्छे से समझ में आ जाए कि किस तरीके से नेगेटिव इंटरोगेटिव सेंटेंसेस को बनाया जाता है। पहला सेंटेंस क्या है हमारा? क्या तुम्हारा चाय पीने का मन नहीं कर रहा है? तो देखो लास्ट में साउंड क्या रहा है, फिर सेंस क्या आ रहा है, ने का मन कर रहा है। तो इसकी वजह से क्या आएगा दोस्तों? फील लाइक प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। क्योंकि ये नेगेटिव इंटरोगेटिव सेंटेंस है इसलिए डोंट या फिर डजंट सब्जेक्ट से पहले आएगा। सब्जेक्ट अगर सिंगुलर है तो डजंट, अगर प्लूरल है तो डोंट। ठीक है, सब्जेक्ट अगर सिंगुलर है तो डजंट और प्लूरल है तो डोंट, याद रखना। ठीक है, आ जाइए इसका ट्रांसलेशन कर लेते हैं। Don't you feel like taking tea, यानी कि यू की वजह से डू आ रहा है, तो don't you feel like taking tea. आ जाइए नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। क्या तुम्हारा मेरे साथ बैठने का मन नहीं कर रहा है? तो इसका ट्रांसलेशन क्या हो जाएगा? Don't you feel like sitting with me. आज ये नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। क्या तुम्हारा debate में पार्टिसिपेट करने का मन नहीं कर रहा है? तो इसका ट्रांसलेशन क्या हो जाएगा? Don't you feel like participating in the debate. ठीक है, आज ये नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। क्या तुम्हारा नहाने का मन नहीं कर रहा है? तो इसका ट्रांसलेशन क्या हो जाएगा? Don't you feel like taking a shower. Clear? आज ये नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। क्या तुम्हारा मुझसे मिलने का मन नहीं कर रहा है? तो इसका ट्रांसलेशन क्या हो जाएगा? Don't you feel like meeting me, don't you feel like meeting me. आज ये अब W H family interrogative sentences पढ़ लेते हैं। ये देखो लिखा भी हुआ है। W H family interrogative sentences बनाने के लिए निम्न स्ट्रक्चर का प्रयोग किया जाता है। तो देखो स्ट्रक्चर भी लिखा हुआ है। पहले आपको डब्ल्यू एच फैमिली लगाना है, यानी कि वेयर, what, Y, ठीक है। उसके बाद आपको क्या लगाना है? डू या फिर डज, हेल्पिंग वर्ब लगाना है, ये याद रखना। डब्ल्यू एच फैमिली के बाद आपको क्या लगाना है? डू या फिर डज। फिर आपको क्या लगाना है? सब्जेक्ट, फिर प्लस फील, फिर प्लस लाइक, फिर प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आपको I N G लगाना है, फिर प्लस ऑब्जेक्ट लगाना है, उसके बाद आपको क्वेश्चन मार्क लगाना है। क्लियर हो गया? तो आ जाइए कुछ सेंटेंसेस की प्रैक्टिस कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। देखो पहला सेंटेंस क्या है हमारा, आपको कहाँ जाने का मन कर रहा है? तो लास्ट में साउंड क्या आ रहा है या फिर सेंस क्या आ रहा है? ने का मन कर रहा है। तो इसकी वजह से क्या आएगा दोस्तों? फील लाइक प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। क्योंकि ये W H family interrogative sentence है इसलिए पहले आपको ये देखना है कि कहाँ का मीनिंग क्या होता है, वेयर, क्या वेयर, तो पहले हम वेयर लिखेंगे। उसके बाद मैंने बताया था आपको हेल्पिंग वर्ब लगाना है या तो डू या फिर डस, वो डिपेंड करता है सब्जेक्ट के ऊपर। सब्जेक्ट अगर सिंगुलर है तो डस, प्लूरल है तो डू। तो यू क्या है, सिंगुलर भी है प्लूरल भी है, बट इसके साथ हमेशा डू आता है। तो where do you feel like going, clear हो गया? सो आई गेस समझ में आ चुका होगा। आज ये नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं।
आपका क्या खाने का मन है या फिर आपका क्या खाने का मन कर रहा है, तो इसका ट्रांसलेशन क्या हो जाएगा? What do you feel like eating. Clear हो गया? I guess आपको समझ में आ चुका होगा कि किस तरीके से फील लाइक प्लस वर्ब के फोर्थ फॉर्म का यूज किया जाता है या फिर फील लाइक प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी का यूज किया जाता है। ठीक है, next time again I will come with different video with different concept. Thank you so much.